दोस्तों, खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग बिहार सरकार द्वारा राशन वितरण को लेकर एक बड़ी अपडेट किया गया है। अगर आप एक राशन कार्ड धारक है और राशन कार्ड के तहत डीलर के पास जाकर राशन लाते हैं तो यहाँ पे दोस्तों राशन को लेकर एक बड़ा बदलाव कर दिया गया है। अब आपको चावल और गेहूं अलग तरीके से दिया जाएगा। चावल कितना मिलेगा, गेहूं कितना मिलेगा, इसके बारे में आपको पूरे जानकारी देने वाला हूं, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। मेरा नाम है राजकुमार और आपका अपना ही चैनल Raj helps में आपका स्वागत है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो आपको पहले हमेशा की तरह आपसे एक रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और इसी तरह की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। तो दोस्तों, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे बिहार सरकार का लोगो दिया गया और यहाँ पे दोस्तों को बताया गया कि खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग आम सूचना, खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग द्वारा आम सूचना जारी किया गया है। यहाँ पे दोस्तों को बताया गया कि राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम से आच्छादित लाभुकों को माह जून 2022 से मार्च 2023 तक का खाद्यान्न निम्न निर्धारित मात्रा एवं दर के अनुसार वितरित किया जाएगा। तो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम से आच्छादित लाभुकों को माह जून 2022 से लेकर मार्च 2023 तक का खाद्यान्न नियमित निर्धारित मात्रा एवं दर यानी रेट का अनुसार वितरित किया जाएगा। अब यहाँ पे दोस्तों का बताया गया, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं, परिवार या लाभुकों की श्रेणी, खाद्यान्न का मात्रा। यहाँ पे दोस्तों का बताया गया कि अंत्योदय श्रेणी यानी जिनके पास ए ए वाई राशन कार्ड धारक है, यानी कि अंत्योदय राशन कार्ड है, पीला राशन कार्ड है, उनको जो सो सात के जी गेहूँ दिया जाएगा और अट्ठाईस के जी चावल दिया जाएगा। टोटल आपको पैंतीस जो सो के जी आपको अन्न मिलने वाला है। लेकिन उसी जगह दोस्तों अगर आप पूर्वीकर्ता प्राप्त यानी P H H ration card धारक हैं तो आपको जो सो प्रत्येक मेंबर पे आपको एक के जी गेहूं दिया जाएगा और चार के जी चावल दिया जाएगा। टोटल आपको जो सो एक मेंबर पे पाँच के जी अन्न दिया जाएगा। तो मान लीजिए कि आपके जो सो राशन कार्ड में टोटल पाँच मेंबर है तो उस बीच आपको पाँच के जी गेहूँ मिलेगा और पाँच चौका बीस, बीस के जी आपको चावल मिलेगा। टोटल आप कैलकुलेट कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे दर बताया गया कि आपको कितने रुपए के हिसाब से दिया जाएगा। तो गेहूं आपको दो रुपये प्रति केजी के हिसाब से देंगे और चावल आपको तीन रुपये प्रति केजी के हिसाब से देंगे। अब यहाँ पे दोस्तों क्या और भी जानकारी दिया गया है, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं कि इसके अतिरिक्त राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम से आच्छादित सभी लाभुकों को माह मई 2022 से प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना अंतर्गत प्रति माह प्रति लाभुक दो किलो गेहूं तथा तीन किलो चावल के स्थान पर पाँच किलो चावल मुफ्त वितरित किया जा रहा है। तो दोस्तों आप सभी को मालूम होगा कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत पहले क्या होता था कि दो किलो गेहूं और तीन किलो चावल दिया जाता था, टोटल पाँच किलो जो सो अन्न दिया जाता था। लेकिन अब आपको जो सो सिर्फ पाँच किलो चावल दिया जाएगा, गेहूं बिल्कुल भी नहीं दिया जाएगा।
उनका दोस्तों के यहाँ बताया गया कि पोर्टेबिलिटी के तहत लाभुकों को यह स्वतंत्रता है कि वे अपनी सुविधा से किसी भी जन वितरण प्रणाली की दुकान से खाद्यान्न प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों के यहाँ पे बताया गया कि पोर्टेबिलिटी के तहत लाभुकों को यह स्वतंत्रता है कि वो अपने जैसो किसी भी डीलर के पास जाके अपना राशन ले सकते हैं। सभी लाभुकों से अनुरोध है कि वे खाद्यान्न प्राप्त करते समय पीओएस यंत्र द्वारा जनरेटेड रसीद निश्चित रूप से प्राप्त करें। तो जब आप राशन लेते हैं तो उसके बाद जो रसीद निकलता है वो रसीद आप अवश्य ले और उस रसीद पर जितना दिया गया अन्न उतना ही अन्न आपको जो वहाँ से लेकर आना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ बताया गया कि यदि किसी उचित मूल्य विक्रेता द्वारा उक्त निर्णय के अनुसार मुक्त खाद्यान्न नहीं दिया जाता है तो निकटवर्ती अनुमंडल पदाधिकारी के समक्ष शिकायत करें। तो दोस्तों के यहाँ पे बताया गया कि किसी उचित मूल्य विक्रेता द्वारा निर्णय के अनुसार मुक्त खाद्यान्न यानी कि फ्री वाले जो अन्न है वो नहीं दिया जाता है तो निकटवर्ती अनुमंडल पदाधिकारी से संपर्क या शिकायत दर्ज कर सकते हैं। विस्तृत जानकारी के लिए विभागीय वेबसाइट, ये जो वेबसाइट का लिंक दिया गया इस लिंक पे आप जो सो जाए यानी इस वेबसाइट पे जाए एवं टोल फ्री नंबर जो ये दिया गया इस पे कॉल करके आप शिकायत भी कर सकते हैं। सो दोस्तों आज की वीडियो में एक जानकारी था, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए और आपके मन में कोई सवाल, कोई कंफ्यूजन या कुछ पूछना हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप बेझिझक हमसे पूछ सकते हैं।